हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू टेक्निकल मेश्टर यूटूब सेनल, मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके समने और एक नए वीडियो लेकर आ हूँ, और ये वीडियो ये है कि कभी-कभी Facebook जो है, Facebook का OTP आपके पस अगर नहीं आते है, OTP रिसिप नहीं होता है, जो भी Facebook account है, उसके password अगर आप कभी भूल जाते हो, तो OTP आना जुरूवी है, तभी जाके आप password को recover कर सकते हो, तो इसी तरह से कभी-कभी OTP नहीं मिलता है, तो ये OTP अगर नहीं मिले तो कैसे OTP मिलेगा आपको इस वीडियो बताऊँगा, तो इस वीडियो को शुरू सिले के ला यहाँ पर देख सकते हो, जो कि मेरा Facebook account है, उसको मैं request करना चाहता हूँ, जैसे कि यहाँ पर get code link, जो कि यह phone number दिया है, और देने की बाद मेरे को OTP नहीं आ रहा है, मतलब यह number पर OTP नहीं आ रहा है, Facebook का OTP, अगर आपको receive नहीं हो रहा है, तो आप कैसे ठीक करोगी, इस देखना, तो सबसे पहले आपको request करता हूँ, जो वीडियो देख रहे हो, आपको इसी कुछ पर पहले वीडियो को like कर देना है, और channel को subscribe नहीं किया, तो जल्दी से आपको subscribe करके, इसके साथ बेल है, यह all बला बेल पर आपको दबा कर देना है, और जो वीडियो देख रहे OTP अगर नहीं मिल रहे है, तो आपको सबसे पहले करना है, आपका जो play store है, प्लेटर पर जाना है, और फिर दोस्तो play store पर आने की पार, Sars एप में आपको लिखना है message, जैसी लिखोगे message, तो सबसे पहला वाला जो app है, यह app यहाँ से install कर लेना है, जैसा कि मैने अल्रेड यह इस तरफ से आता है, तो आपको install में दबाता है, यह एप को install करना होगा, और यह जो messaging app है, यह app में आपको कोई भी message अगर नहीं आता है, तो इस message app में आएगा, जैसे कि आपको मैं दिखाता हूँ, इस app को install करना है, कर दिने की बाद बस open कर लिएना है, जिसे security scan होगा, फ आपको यहां पर इस तरफ से continue to app पे click करके okay got it पे click कर दिना है फिर allow कर दिना है फिर आपको back आ जाना है और फिर यह जो current default है आपके message के इसको हटा के जो अभी अपनी install किया यह message इसमें select करना है कर दिने की बाद set as default कर दिना है और कर दिने की बाद जितना भी आपके पूराने message app में जितना भी message था तो सारा का सरा यह नया messaging app में signing हो रहा है मतलब उस message से यहां पे सब कुछ आ जाता है यह देखो ठीक है तो अभी देखना अभी ध्यान से देखो अभ अभी लेकिन यहां पर जो मेरे phone number यह phone number इस phone में है तो अभी उपर से दिखाता हूं यह देखो जो SMS app मैंने install किया था आपके सामने यहां पर देख सकते हो जो कि यहां पर उपर से दिखा दो यह देखो OTP आ चुके है Facebook का यह देखो इस यह देखो तो इसमें click करता हूं इस 007 0071 यह देखो डालते ही आभी मैं continue करता हूं continue कर दिने की बाद यह देखो create new password अभी नया password करूंगा कर दिने मेरा Facebook account खुल जाएगा तो इसी तरह से जो है आप आपकी अगर Facebook के कोई भी OTP नहीं आ रहा था तो यह setting से करो तो आपका phone number पर OTP आएगा अगर हाँ आपका phone number पर research नहीं है तो OTP नहीं आएगा ठीक है तो दोस्तों ऐसे कि अभी मैंने आपको like to like दिखाया बिल्कुल इसी setting के मदब से आप जो है फिर Facebook का OTP आपकी पास आ जाता है फिर उसी OTP से आप password को recover कर सकते हो तो अगर दोस्तों इस वीडियो से को भी सीखने में मिला और वीड कि अभी से कोईगाइए बिल्कुल गजा भी सीखने को भी साचड़ जो कि उसा आपकी आपकी मिला तोस्तों वीडियो से प्योज़े है में प्रावब कि अज़ एगर की है, बिल्सक्राभ का फिरा दो कि भी साज़ जागरा है भी आपकी आपकी है